दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि इंसान जन्म लेने से पहले नौ महीने अपनी मां की गर्भ में समय व्यतीत करता है। बच्चा जब मां के गर्भ में पहली बार आता है तो मां उस बच्चे की इस मृत्यु लोक में आने से पहले ही कई सपने बुनने लगती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि बच्चा अपने मां के गर्भ में क्या सोचता है और उसे गर्भ में क्या सजा भोगनी पड़ती है? अगर नहीं जानते तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि गरुड़ पुराण में जीवन, मृत्यु, स्वर्ग, नरक, पाप, पुण्य, मोक्ष पाने के उपाय आदि के साथ यह भी बताया गया है कि शिशु को माता के गर्भ में क्या-क्या कष्ट भोगने पड़ते हैं और वह किस प्रकार भगवान का स्मरण करता है। शिशु मां के गर्भ में क्या महसूस करता है, उस समय उसके मन एवं मस्तिष्क में क्या-क्या बातें चलती हैं। दोस्तों, Smile families पर आपका स्वागत है। गरुड़ पुराण के धर्मकांड के प्रीतकल्प अध्याय में पक्षी राज गरुड़ जब भगवान विष्णु से पूछते हैं कि हे प्रभु, जब कोई आत्मा दूसरा शरीर धारण करने से पहले अपनी मां के गर्भ में होती है तो वह कैसा महसूस करती है, कृपया मुझे विस्तार से बताइए। तब भगवान विष्णु गरुड़ से कहते हैं, गर्भस्थ जीव को अपने पूर्व जन्मों का ज्ञान रहता है। वह वहां स्मरण करता है कि आयु के समाप्त होने पर शरीर का परित करके अब मैं मल्लादि में रहने वाले छोटे छोटे कृमि या कीटाणुओं की एक विशेष योनि में स्थित हूं। पहले मैं सरक कर चलने वाले सर्पादि की योनि में पहुंचा, फिर मच्छर हो गया था। उसके बाद चार पैरों वाला अभ्र या वृषभ नामक पशु बन गया था अथवा जंगली स्वर की योनि में प्रविष्ट था। इस प्रकार गर्भ में रहते हुए उस जीवात्मा को पूर्ण ज्ञान रहता है, किंतु उत्पन्न होते ही वह तत्काल उसे भूल जाता है। उसे याद आता है कि मैं दूसरे को चलने का विचार करता रहा। मैंने शरीर की रक्षा के लिए धर्म का प्रत्येक करके द्वितीय छल, कपट और चोर वृत्ति का आश्रय लिया। फिर गर्भस्थ जीव को याद आता है कि उसने अपने पिछले जन्म में अत्यंत कष्ट से स्वयं लक्ष्मी को एकत्र किया था, किंतु अभिलाषित धन का उपयोग वह नहीं कर सका और अग्निदेव अतिथि और बंधु बांधवों को स्वादिष्ट अन्न, फल, गोरस तथा तांबुल देकर कि मैं उन्हें संतुष्ट करने में असफल रहा। फिर गर्भस्थ जीव को याद आता है कि इस पृथ्वी पर स्थित त्रिविक्रम भगवान विष्णु की प्रतिमा का दर्शन तो मैंने किया नहीं, उन्हें प्रणाम नहीं किया और ना तो उनकी पूजा की। प्रभास क्षेत्र में विराजमान भगवान सोमनाथ की भक्तिपूर्वक पूजा एवं वंदना भी मेरे द्वारा नहीं हुई है। जब ऐसी चिंता गर्भस्थ जीव करता है तब यमदूत उससे कहते हैं कि है देह धारण जैसा तुमने किया है उसके अनुसार अपना निस्तार करो। फिर मां की गर्भ में पल रहा जीव स्मरण करता हुआ अपने को कोसते हुए कहता है कि तुमने अपनी कमाई से जो धन अर्जित किया था उसमें से किसी को दान नहीं दिया। पृथ्वी पर रहते हुए तुमने भूमिदान, गोदान, जलदान, फलदान, तांबुलदान अथवा गंधदान भी नहीं किया, तो अब भला क्या सोच रहे हो? तुम्हारे पिता और पितामह मर गए, जिसने तुमको अपने गर्भ में धारण किया वह तुम्हारी माता भी मर गई, तुम्हारे सभी बंधु भी नहीं रहे, ऐसा तुमने देखा है।
तुम्हारा पांच भौतिक शरीर अग्नि में जलकर भस्म हो गया। तुम्हारे द्वारा एकत्र किया गया संपूर्ण धन धान्य पुत्रों ने हस्तगत कर लिया। जो कुछ तुम्हारा सुभाषित है और जो कुछ तुमने धर्म संचय किया है वह तुम्हारे साथ है। इस पृथ्वी पर जन्म लेने वाला राजा हो अथवा सन्यासी या कोई श्रेष्ठतम ब्राह्मण हो, वह मरने के बाद पुनः आया हुआ नहीं दिखाई देता है। जो भी इस धरातल पर उत्पन्न हुआ है उसकी मृत्यु निश्चित है और इसके बाद वह विलाप करने लगता है और वह भगवान से प्रार्थना करता है कि यही प्रभु, जब जन्म के बाद मुझे पुनः मृत्यु को ही प्राप्त होना है तो फिर मेरा जन्म क्यों हो रहा है? अगर संभव हो तो मुझे इस जीवन मृत्यु के चक्र से मुक्त करिए। दोस्तों, गरुड़ पुराण के अनुसार फिर माता के गर्भ में पल रहा शिशु भगवान से कहता है कि मैं इस गर्भ से अलग होने की इच्छा नहीं करता, क्योंकि बाहर जाने से पाप कर्म करने पड़ते हैं जिससे नरक आदि प्राप्त होते हैं। इस कारण बड़े दुख से व्याप्त हूं, फिर भी दुख रहित हो। आपके चरण का आश्रय लेकर मैं आत्मा का संसार से उद्धार करूंगा। माता के गर्भ में पूरे नौ महीने शिशु भगवान से प्रार्थना ही करता है, लेकिन यह समय पूरा होते ही जब प्रसूति के समय वायु से तत्काल बाहर निकलता है तो उसे कुछ याद नहीं रहता। साइंस के अनुसार मां की गर्भ से बाहर आने वाले शिशु को काफी पीड़ा का सामना करना पड़ता है, जिसके कारण उसके मस्तिष्क पर काफी जोर पड़ता है। शायद यही कारण है कि उसे कुछ भी याद नहीं रहता। लेकिन गरुड़ पुराण के अनुसार प्रसूति की हवा से जैसे ही श्वास लेता हुआ शिशु माता के गर्भ से बाहर निकलता है तो उसे किसी बात का ज्ञान भी नहीं रहता। गर्भ से अलग होकर वह ज्ञान रहित हो जाता है। इसी कारण जन्म के समय वह रोता है। इन सब के अलावा गरुड़ पुराण में भगवान विष्णु ने यह भी बताया है, शिशु गर्भ में छह मास का हो जाता है तो वह भूख प्यास को महसूस करने लगता है और माता के गर्भ में अपना स्थान बदलने के लायक भी हो जाता है। तब वह कुछ कष्ट भी भोगता है। माता जो भी खाने के रूप में ग्रहण करती है वह उसकी कोमल त्वचा से होकर गुजरता है और इन कष्टों के कारण कई बार शिशु माता के गर्भ में ही बेहोश हो जाता है। छह माह के बाद शिशु का मस्तक नीचे की ओर और पैर ऊपर हो जाते हैं। ऐसी स्थिति में वह चाहकर भी इधर उधर हिल नहीं सकता। वह खुद को एक पिंजरे में बंद किए पक्षी की तरह महसूस करता है। ऐसे में शिशु ईश्वर की स्तुति करने लगता है और कहता है कि हे लक्ष्मीपति जगदाधर, संसार को पालने वाले भगवान विष्णु का मैं शरणागत होता हूं। हे भगवान, इस योनि से अलग हो तुम्हारे चरणों का स्मरण कर फिर ऐसे उपाय करूंगा जिससे मैं मुक्ति को प्राप्त कर सकूं। इसके बाद अपने आसपास गंदगी देख फिर से भगवान से प्रार्थना करता है और कहता है, हे भगवान, मुझे कब बाहर निकालोगे? सभी पर दया करने वाले ईश्वर ने मुझे ये ज्ञान दिया है। उस ईश्वर की मैं शरण में जाता हूं, इसलिए मेरा पुनः जन्म मरण होना उचित नहीं है। और अंत में भगवान विष्णु पक्षी राज गरुड़ से कहते हैं कि यही कारण है कि गर्भ में पहुंचकर जो जीवात्मा जैसा चिंतन करता है, शरीरधारी वैसा ही जन्म लेकर बालक, युवा और वृद्ध होता है। यदि गर्भ में सोची गई बात सांसारिक व्यामोह के कारण विस्मित हो जाती है तो पुनः मृत्यु काल में उसकी याद आ जाती है।
यदि शरीर के नष्ट होने पर वह हृदय में ही रह गई है तो पुनः गर्भ में जाने पर उसका स्मरण होना निश्चित है। दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही खूबसूरत है। वीडियो के अंत तक जरूर बने रहना। हम वीडियो में बताएंगे कि संतान गोरी और काली किस कारण पैदा होती है। साथ ही हम जानेंगे गर्भ में लड़का है या लड़की। अगर आपको मिले यह संकेत तो समझ जाना आपके गर्भ में है लड़का या लड़की। दोस्तों, चाहे काला हो या गोरा, हमें किसी में भेदभाव नहीं करना चाहिए। हम सभी ईश्वर की संतान हैं और ईश्वर एक है। भगवान काले, शिव काले, राम काले, कृष्ण काले, तो भेद कैसा? दोस्तों, आइए जानते हैं ज्योतिषशास्त्र के अनुसार शिशु का रंग काला किन वजहों से पड़ता है। वैसे तो pregnancy में बच्चे का रंग मां और बाप के डीएनए पर निर्भर करता है। अगर मां और बाप दोनों का रंग गोरा होता है तो इसकी ज्यादा संभावना होती है कि बच्चे का रंग भी गोरा होगा। ठीक इसी के विपरीत अगर मां और बाप दोनों का रंग सांवला होता है तो इसकी ज्यादा संभावना होती है कि बच्चे का रंग भी सांवला ही हो सकता है। अगर मां और बाप में से किसी एक का रंग गोरा है और किसी एक का काला तो बच्चे का रंग गोरा भी हो सकता है या सांवला और काला भी हो सकता है। लेकिन आज हम Jyotish Shastra के अनुसार कुछ ऐसी बातें बताने वाले हैं जिसकी वजह से होने वाले शिशु का रंग काला पड़ जाता है। आप ऐसी गलती कभी मत करना, नहीं तो आपका होने वाला शिशु काला हो सकता है। तो चलिए जानते हैं दोस्तों। नंबर एक, जब पड़ता हो सूर्य ग्रहण। वेद पुराण के अनुसार गर्भवती महिला सूर्य किरण के दौरान अक्सर कई ऐसी गलतियां कर देती हैं जिसकी वजह से होने वाले शिशु पर दोष लगता है और इसी कारण संतान या तो सांवली हो जाती है या फिर काली। सूर्य ग्रहण की जब बुरी दृष्टि पड़ती है तो होने वाले शिशु को कष्ट होते हैं। माना जाता है कि सूर्य से निकली हानिकारक किरणें शिशु के लिए विष का काम करती हैं, जिससे उसका रंग काला पड़ जाता है। सूर्य ग्रहण के दौरान गर्भवती महिला को कभी भी बाहर नहीं निकलना चाहिए। दोस्तों, नंबर दो, मंगलवार, बृहस्पतिवार, शनिवार, ये तीनों ग्रह अत्यंत क्रोधी माने गए हैं। शास्त्रों में बताया जाता है कि इन दिनों में शारीरिक संबंध बनाने से या इस दिन गर्भ में ठहरी संतान फलीभूत नहीं होती। मंगलवार, बृहस्पतिवार, शनि के दोष के कारण शिशु का रंग काला पड़ जाता है और वही ऐसा भी माना जाता है कि इन दिनों में गर्भ में ठहरी संतान किन्नर के रूप में भी हो सकती है। इसीलिए संबंधों को लेकर किसी और दिन को निर्धारित करें। दोस्तों, नंबर तीन, Jyotish Shastra के अनुसार हिंसक जानवरों की तस्वीर गर्भवती महिलाओं को नहीं देखना चाहिए। इससे भी शिशु पर बुरा असर पड़ता है। गर्भवती महिलाओं को एकदम नंगी आंखों से सूर्य की किरणें नहीं देखना चाहिए। इससे भी शिशु पर बुरा असर पड़ता है और उसका रंग काला पड़ जाता है। गर्भवती महिलाओं को धूप में ज्यादा समय के लिए नहीं निकलना चाहिए, नहीं तो शिशु का रंग काला पड़ सकता है।
दोस्तों, नंबर चार, बुजुर्गों के अनुसार गर्भवती महिलाओं को काली चीजों का सेवन नहीं करना चाहिए। इससे भी शिशु या तो साबला पड़ जाता है या फिर काला। ज्यादा से ज्यादा काली चीजें खाने से भी शिशु का रंग काला पड़ जाता है। गर्भवती महिलाओं को ज्यादा से ज्यादा सुबह के समय काली चीजें देखने से बचना चाहिए, क्योंकि इससे शिशु का रंग काला पड़ सकता है और वही मांस मदिरा पीने वाली, धूमपान करने वाली महिला का शिशु भी काला हो सकता है। किसी मनहूस व्यक्ति को देखने पर या लड़ाई झगड़े देखने पर शिशु को दोष लगता है और उसका रंग काला पड़ जाता है। इसीलिए हमेशा अच्छी चीजों के ही दर्शन करें, क्योंकि इससे शिशु फलीभूत होता है और कामयाब भी। दोस्तों, नंबर पांच, pregnancy में ज्यादा मेडिसिन लेने से भी संतान काली पड़ जाती है। माना कि pregnancy में मेडिसिन लेनी चाहिए, लेकिन कम मात्रा में और डॉक्टर की सलाह पर ही लेनी चाहिए। Jyotish Shastra में बताया जाता है कि गर्भवती महिलाओं को अपना पेट किसी पराई स्त्री को या बार बार इसका प्रदर्शन नहीं करना चाहिए। इससे भी होने वाला शिशु काला पड़ जाता है और नजर दोष का शिकार हो सकता है। गर्भवती महिलाओं को अपना पेट हमेशा ढक कर रखना चाहिए और जरूरत पड़ने पर ही डॉक्टर को दिखाना चाहिए। पेट को दिखाने पर, शो ऑन ऑफ करने पर संतान की मृत्यु भी हो सकती है, दुर्घटना हो सकती है। दोस्तों, अब जानते हैं गर्भ में लड़का है या फिर लड़की। आज हम आपको 70% इसका सच बताने वाले हैं, लेकिन इससे पहले हम आपको बता दें, ये एक तरह का मिथ है और कुछ भी नहीं। लड़का और लड़की में कोई भी फर्क नहीं होता। इस वीडियो को बनाने का मतलब बस एंटरटेनमेंट है और कुछ भी नहीं। दोस्तों, प्रेग्नेंट होने के बाद हर महिला और पुरुष ये सोचने लगते हैं कि उसकी आने वाली पीढ़ी क्या है, मतलब लड़का है या फिर लड़की। दोस्तों, इस बात से परेशान हर मां बाप कोई ना कोई जुगाड़ ढूंढते ही रहते हैं कि किस तरह से यह पता लगाया जाए कि आखिर पेट में पल रहा बच्चा लड़का है या फिर लड़की। तो चलिए जानते हैं। दोस्तों, नंबर एक, हार्ट की स्पीड जो बच्चा आपके पेट में है, अगर उसके हार्ट का रेट 140 बीएमपी है तो आपके पेट में लड़का होने की आशंका है, और अगर ज्यादा है तो लड़की। दोस्तों, नंबर दो, अगर आपका मन घबराता है और कमजोरी से महसूस होती है और बार बार उल्टी आना, चक्कर आना होता रहता है तो पेट में लड़की होने की आशंका बनी रहती है। दोस्तों, नंबर तीन, चेहरे पर ध्यान से देखिए। अगर आपके चेहरे की रंगत उड़ गई है, निखार पूरी तरह से गायब हो गया है, तो मतलब साफ है गर्भ में लड़का है। दोस्तों, नंबर चार, मिली जानकारी के अनुसार जब इस बात पर शोध किया गया तो पता चला कि जो महिला खट्टा और तीखा ज्यादा खाती है तो उनकी होने वाली संतान बेटा पाई गई। दोस्तों, नंबर पांच, खाने के मामले में लड़कियां लड़कों से पीछे रहती हैं। खास तौर से जब महिला गर्भवती हो जाए, ऐसे में जो महिला ज्यादा खाना खाने लगे तो होने वाला शिशु बेटा साबित होता है। दोस्तों, नंबर छह, स्तनों का बदलना। जिस गर्भवती महिला के दाएं तरफ का स्तन ज्यादा बड़ा दिखने लगे तो आपको यह समझ लेना चाहिए कि 70% आप एक बेटे को जन्म दे सकती हैं।
दोस्तों, नंबर सात, मूत्र के रंग में बदलाव। pregnancy के दौरान महिला के मूत्र का रंग नजर आता है, लेकिन अगर रंग हद से ज्यादा गाढ़ा हो जाए तो यह दर्शाता है कि पेट में लड़का है। दोस्तों, नंबर आठ, बॉडी में बदलाव। 80% अगर पेट में लड़का हो तो महिला के व्यवहार में भी काफी परिवर्तन आ जाता है। लड़का होने पर महिलाएं लड़कों जैसी हरकतें करने लगती हैं। कई बार उन्हें लड़कों वाली चीजें पसंद आती हैं। दरअसल इसके पीछे एक बहुत बड़ा तथ्य है। दरअसल जब महिला के पेट में लड़का होता है तो उसके अंदर मर्दों वाले गुण पनपते हैं, जिसकी वजह से महिला के स्वभाव में काफी हद तक परिवर्तन हो जाता है। कभी-कभी तो वह मर्दों के वस्त्र भी पहनने लगती हैं। दोस्तों, नंबर नौ, हमारे आसपास समाज के और भी कई लोगों का यह कहना है कि अगर आपके पेट में पल रहा बच्चा नीचे की ओर झुका हुआ है तो और आपका पेट भी नीचे की ओर ज्यादा निकला हुआ है, तो ये बात दर्शाती है कि आपके पेट में पल रहा बच्चा 70% लड़का है। दोस्तों, नंबर दस, गुस्सा आना। जिस गर्भवती महिला को अधिक से ज्यादा अगर गुस्सा आने लगे या उसका दम सा घुटने लगा है तो इस बात से हम ये अंदाजा लगा सकते हैं कि गर्भ में बेटी है। वही जिस गर्भवती महिला का मन बाहर घूमने का करता है या फिर मस्ती करना या फिर खेलने का करता है, तो इससे भी हम ये पता लगा सकते हैं कि गर्भ में बेटी है। दोस्तों, जरूरी जानकारी शास्त्रों के अनुसार कृष्ण भगवान कहते हैं, जिस घर में बेटियां जन्म नहीं लेती तो वो घर अपवित्र माना जाता है, क्योंकि बेटियों के घर में आने पर घर पवित्र होता है। बा व्यक्ति के अगले पिछले पाप भी सब खत्म हो जाते हैं और अगले जन्म में उस व्यक्ति को इस जन्म में बेटी की सेवा करने हेतु कई करोड़ों पुण्य हासिल हो जाते हैं और अगले जन्म में वो व्यक्ति हजार गुना सुख की प्राप्ति पाता है। दोस्तों, अब जानते हैं कौन सी महिला बांझ रह जाती है, जिसके पेट में कभी शिशु नहीं आता, जो संतान के लिए बार बार तरसती रहती है। संतान का सुख इनके जीवन में नहीं होता। तो चलिए जानते हैं। आचार्य Chanakya ने कहा था, ऐसी औरत कभी मां नहीं बनती, सुनकर आपके पैरों तले से जमीन खिसक जाएगी। Chanakya कहते हैं, ऐसी औरत हमेशा बांझ रहती है। अगर आपके भी नहीं है संतान तो यह जानकारी आपके लिए है, तो चलिए जानते हैं। दोस्तों, नंबर वन, पशुओं के नवजात पर अत्याचार। आचार्य Chanakya नीति के अनुसार जो स्त्री किसी पशु के नवजात पर अत्याचार करती हो तो उसके कभी संतान नहीं होती। गरुड़ पुराण के अनुसार ऐसा भी माना जाता है कि जिस स्त्री के अगर संतान नहीं होती तो उसने अपने पिछले जन्म में बहुत पाप किए होंगे, अर्थात किसी पशु के बच्चे या मनुष्य के बच्चे पर अत्याचार किया होगा और इसी कारण भी स्त्री को संतान से वंचित होना पड़ता है। शास्त्र ये भी कहता है, जो बच्चों को पीड़ा पहुंचाता है और पशुओं के छोटे छोटे बच्चों पर जुल्म करता है तो वो हमेशा संतान से वंचित रह जाता है।
दोस्तों, नंबर टू, जो स्त्री पुरुष किसी पशु के नवजात बच्चे का मांस खाता है तो उसे अगले जन्म में संतान से वंचित होना पड़ता है। नवजात पशु पर जुल्म करना Chanakya की नीति के अनुसार व्यक्ति को उसी क्षण पाप लग जाता है। इसीलिए ऐसी गलती ना करें, अन्यथा पुरुष और महिला दोनों को बांझपन का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, नंबर थ्री शास्त्र ऐसे में क्या कहता है जब पति पत्नी दोनों में किसी एक के कर्म बुरे हों? दोस्तों, शास्त्र कहता है जब कोई पुरुष अपने पिछले जन्म में या इसी जन्म में इसी नवजात को कष्ट पहुंचाता है, तब दोनों पति पत्नी में पुरुष को संतान सुख की प्राप्ति तो हो जाती है, लेकिन उस पुरुष की मृत्यु जल्दी हो जाती है, जिसके कारण उसे संतान का सुख नहीं मिल पाता और वहीं महिला के लिए भी। शास्त्रों में यही प्रावधान है, जब दोनों पति पत्नी में पति के कर्म अच्छे हों, ऐसे में शास्त्र कहता है जब कोई महिला अगर अपने पिछले जन्म में या इसी जन्म में किसी नवजात को कष्ट पहुंचती है तो उसे भी संतान से वंचित होना पड़ता है। दोस्तों, या तो उसकी मृत्यु हो जाती है या उसे बांझपन का सामना करना पड़ सकता है। ऐसे में दोनों में से किसी एक को संसार छोड़ना ही पड़ता है, जो कि गरुड़ पुराण में बताया गया है। नंबर फोर, संतान प्राप्ति के लिए करें ये उपाय। शास्त्रों के अनुसार जितना पूजा पाठ करके फल नहीं मिलता, उतना कर्म करके फल की प्राप्ति होती है। जी हां, ये बात बिल्कुल सच है। शास्त्र कहता है संतान की प्राप्ति के लिए पुरुष और महिला दोनों को ही किसी पशु के नवजात बच्चे को दूध भोजन खिलाना चाहिए और छोटे छोटे बच्चों से प्रेम करना चाहिए। बच्चों को भोजन खिलाने से और प्यार करने से संतान की प्राप्ति अवश्य होती है। ऐसे में किसी भी जोड़े को लड़का और लड़की में कोई भी फर्क नहीं देखना चाहिए। ईश्वर जो संतान आपको देगा उसी में आपको खुश रहना चाहिए। दोस्तों, फिर चाहे वो लड़का हो या लड़की, ईश्वर की बनाई हर चीज को आप सम्मान दें, इसी में आपकी भलाई है। दोस्तों, जानकारी पसंद आए तो एक लायक तो बनता है। आपका एक लायक हमारे लिए बहुत ही कीमती है।